हेलो एवरीवन, सो आज हम यहाँ पे बात करेंगे इंटरलॉकिंग के बारे में। क्या होता है इंटरलॉकिंग, किस तरीके से की जाती है, कहाँ इसका यूज़ होता है, वो अपन देखने वाले हैं। तो लास्ट सेशन में अपन ने देखा था कि होल्डिंग और ब्रेकिंग कैसे करते हैं, तो उसी का यूज़ यहाँ पे भी करना है, पर थोड़ा सा अलग तरीके से करना होगा, है ना। तो मैं यहाँ पे एक ब्रांच बना लेता हूँ, ठीक है। अब ब्रांच बनाने से के बाद अपन यहाँ पे पहले तो टैक्स डिफाइन कर लेते हैं, है ना। तो बेसिकली यहाँ पे मैं दो आउटपुट्स लूँगा। दो आउटपुट्स मतलब सपोज़ अपन इमेजिन करके चलेंगे यहाँ पे दो मोटर्स को मैं ऑन करना चाहता हूँ, है ना। तो यहाँ पे इंटरलॉकिंग का यूज़ उन मोटर्स को ऑन करने के लिए किस तरीके से किया जाएगा वो अपन देखने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं, है ना, शो ऑल टैक्स में जाता हूँ। यहाँ पे मैं मोटर वन के लिए एक स्टार्ट इनपुट ले लेता हूँ, है ना। स्टार्ट, या इसको ऐसे लिख लो, start capitals start push button, है ना। ये अपनी मोटर वन के लिए हो गई, है ना, मोटर वन, ठीक है। आ, उसी के बाद एक और इनपुट चाहिए रहेगा मुझे। उसी के बाद यहाँ पे एक और इनपुट की ज़रूरत पड़ेगी। ये अपना इनपुट नंबर टू होगा, तो इसको मैं स्टार्ट ही ले लेता हूँ। कौन सी होगी ये? Push button number, push button कौन सा होगा ये? मोटर नंबर टू के लिए, है ना। तो मोटर नंबर टू, ठीक है। और तो motor number two basically input number कौन सा रहेगा? आई ज़ीरो डॉट वन अपन ले रहे हैं यहाँ पे। आई ज़ीरो डॉट ज़ीरो जो है मोटर नंबर वन के लिए, आई ज़ीरो डॉट वन यहाँ पे मोटर नंबर टू के लिए। उसी के बाद मैं यहाँ पे ला बेसिकली दोनों मोटर्स ऑन तो हो जाएगी अलग अलग इनपुट से। इनको स्टॉप करने के लिए अपन एक कॉमन इनपुट ले लेते हैं, जिसको अपन दे देंगे स्टॉप।
है ना। तो ये कॉमन रहेगा दोनों के लिए। तो ये तीन इनपुट्स हो जाएंगे मेरे लिए। यहाँ पे दो मोटर्स होगी, तो मोटर नंबर ज़ीरो और मोटर नंबर वन, तो मोटर ज़ीरो या वन ले लो, motor number one, motor number two ले लो एक, है ना, ये टू हो गया। तो बेसिकली यहाँ पे जो इनपुट का एड्रेस है इसको मैं आउटपुट का एड्रेस बना देता हूँ। क्यू ज़ीरो डॉट ज़ीरो हो गया एक एड्रेस और दूसरा एड्रेस हो जाएगा क्यू ज़ीरो डॉट वन, ठीक है। इसके बाद ये टैग्स मेरे डिफाइन हो गए। अब मैं जाता हूँ मेन ऑर्गेनाइजेशन ब्लॉक में फिर से। यहाँ पे मुझे लॉजिक बनाना है, तो बेसिकली यहाँ पे क्या करना होगा मुझे, पहले तो मोटर नंबर वन के लिए मैं लॉजिक बना लेता हूँ। तो यहाँ पे होल्डिंग सर्किट में लगा लूँगा, ठीक है। तो ये मैंने होल्डिंग सर्किट लगा लिया, ठीक है। तो यहाँ पे मैं डिफाइन कर देता हूँ स्टार्ट मोटर नंबर वन का, ठीक है। और यहाँ पे मेरी मोटर होगी, तो मोटर वन, ठीक है। होल्डिंग लगाना है तो यहाँ पे भी वही एड्रेस आएगा, मोटर नंबर वन, ठीक है। यहाँ पे एक स्टॉप के लिए जो कॉमन इनपुट अपन ने दिया है वो लगा लेते हैं। तो यहाँ पे स्टॉप, ठीक है, स्टॉप हो गया। अब सिमिलरली इसी नेटवर्क को मैं कॉपी कर लेता हूँ और इसी को यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं अपन। अब यहाँ पे देखना यह है कि मोटर नंबर टू रहेगी मेरी, ये मोटर नंबर टू है, ठीक है, मोटर नंबर टू हो जाएगी। और उसके लिए यहाँ पे होल्डिंग जो रहेगी मोटर नंबर टू का एड्रेस दे दोगे आप, और यहाँ पे भी मोटर नंबर टू का एड्रेस दे देंगे, ठीक है। और स्टॉप तो कॉमन से ही हो रहा है, है ना। तो यहाँ पे दो मोटर्स मैंने बना ली है, दोनों मोटर्स एक के बाद एक ऑन होगी, है ना। जब मैं स्टार्ट करूँगा इस इस पुश बटन को तो मेरी मोटर नंबर वन हाई हो जाएगी और होल्ड स्टेट में आ जाएगी। सिमिलरली अगर मैं इस पुश बटन को स्टार्ट करता हूँ तो मोटर नंबर टू हाई हो जाएगी और होल्ड स्टेट में आ जाएगी। तो चलिए इसको एक बार अपन देख लेते हैं, है ना। तो यहाँ पे आप जाओगे, सबसे पहले मुझे सिमुलेटर खोलना पड़ेगा। इसके बाद आप इसको लोड कर दो।
लोड के बाद फिनिश कर देते हैं अपन। इसके बाद इसको आप रन मोड में ले आओ। रन मोड में आने के बाद मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ, है ना, सिम टेबल ओपन करने के लिए। इसके बाद मैं यहाँ पे चला जाऊँगा न्यू प्रोजेक्ट में। न्यू प्रोजेक्ट में जाने के बाद अब यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे एक नया प्रोजेक्ट। उसके बाद हाँ सिम टेबल खोलनी होगी अपने को, सिम टेबल में जाएंगे, है ना। अब मुझे जो भी प्रोजेक्ट है मैंने लिए है वो यहाँ पे भी चाहिए, तो पहले इसको अपन ऑनलाइन ले लेते हैं, एक काम करते हैं, ठीक है, इसको ऑनलाइन ले लेते हैं। ऑनलाइन लेने के बाद मैं यहाँ पे इसको मॉनिटर कर लेता हूँ। मॉनिटर करने के बाद मैं इसको चलाता हूँ, है ना। तो यहाँ पे सिमुलेटर दे रखा है, तो मैं यहाँ से सारे टैग्स यहाँ पे ले लेता हूँ, ठीक है, सारे टैग्स यहाँ पे आ गए। तो बेसिकली अभी क्या हो रहा है कि जब भी मैं इनपुट नंबर ज़ीरो प्रेस करता हूँ या आ, बोल सकते हैं स्टार्ट पुश बटन अपन मोटर नंबर वन के लिए प्रेस करते हैं तो मोटर नंबर वन हाई हो जाएगी, है ना। यहाँ पे मोटर नंबर वन अभी हाई स्टेट में है, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं start push button for motor number two high करूँगा तो मोटर नंबर टू भी हाई स्टेट में आ जाएगी। अब यहाँ पे सिंस मोटर नंबर वन और मोटर नंबर टू के लिए स्टॉप बटन सेम है, तो यहाँ पे जब भी मैं मोटर नंबर यहाँ पे स्टॉप बटन प्रेस करूँगा तो मोटर्स दोनों बंद हो जाएगी, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो स्टॉप करने पे दोनों मोटर्स अभी बंद हो रही है, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे अपन समझते हैं इंटरलॉकिंग कैसे करना है, है ना। तो यहाँ पे मैं इसको ऑफलाइन लेके जाता हूँ। अभी अपन ने देखा कि दोनों मोटर्स जब भी मैं इनपुट नंबर रेस्पेक्टिव उनके इनपुट्स जो भी ऑन कर रहा हूँ तो मेरी मोटर नंबर वन और उसी हिसाब से मोटर नंबर टू भी हाई हो रही थी जब मैं मोटर नंबर टू का इनपुट प्रेस करता हूँ। लेकिन यहाँ मैं ये चाहता हूँ कि जब भी मेरी मोटर नंबर वन हाई रहे तब मैं अगर इनपुट नंबर टू जो कि मोटर नंबर टू के लिए है उसको प्रेस करके मैं मोटर नंबर टू को हाई करना चाहूँ तो वो हाई नहीं होगी, है ना। मैं यहाँ पे इस तरीके का लॉजिक बनाना चाहता हूँ जिसमें मोटर नंबर वन अगर हाई स्टेट में है तो मोटर नंबर टू कभी भी हाई नहीं होना चाहिए, है ना। सिमिलरली जब motor number two high state में है तो जब भी मैं मोटर नंबर वन को हाई करने की कोशिश करूँ तो मेरी मोटर नंबर वन हाई नहीं होना चाहिए, ठीक है। जब मैं मोटर नंबर टू को स्टॉप कर दूंगा तभी मोटर नंबर वन हाई होगी, है ना। तो बेसिकली अपन यहाँ पे क्या करते हैं, इंटरलॉकिंग का यूज़ करेंगे।
ताकि जब भी मैं इनपुट नंबर वन को प्रेस करूँ तो मोटर नंबर वन तो हाई हो जाए, है ना, और होल्ड भी हो जाएगी। लेकिन अब मैं क्या चाह रहा हूँ कि मोटर नंबर टू को भी हाई करने की कोशिश करूँ तो मोटर नंबर टू हाई नहीं होना चाहिए जब तक ये मोटर नंबर वन जो पहले से हाई थी वो बंद ना हो जाए, है ना। तो उसके लिए मुझे यहाँ पे क्या लगाना पड़ेगा, एक एनसी लगाऊंगा मैं, ठीक है। ये एनसी मैं लगाता हूँ यहाँ पे और इस एनसी को एड्रेस इस मोटर नंबर वन का दे दूँगा। तो यहाँ पे मोटर नंबर वन दे दोगे आप। तो अब यहाँ पे होने वाला क्या है ये देखते हैं। बेसिकली जब भी ये मोटर हाई स्टेट में रहेगी तो ये जो एनसी कॉन्टैक्ट है ये भी हाई स्टेट में आ जाएगा, है ना, क्योंकि यहाँ पे भी सेम एड्रेस है, ये वाला एड्रेस हाई हो रहा है मतलब motor number one Q zero dot zero का एड्रेस हाई हो रहा है, तो यहाँ पे भी ये एड्रेस हाई हो जाएगा क्योंकि ये भी सेम एड्रेस है। अगर ये हाई होता है तो यहाँ पे क्या होगा, ये जो एनसी है ये एनओ स्टेट में कन्वर्ट हो जाएगी, मतलब ओपन हो जाएगी। तो मेरा पावर यहाँ से यहाँ तक तो जाएगा, लेकिन ये ओपन स्टेट में है तो ये मेरी motor number two high state में नहीं आ सकती जब तक मेरी मोटर नंबर वन को मैं बंद नहीं कर देता। तो चलिए इसको चला के देखते हैं एक बार अपन। तो इस लॉजिक को मैं डाउनलोड कर देता हूँ। लॉजिक डाउनलोड करने के बाद आप इसको मॉनिटर कर लो। मॉनिटर करने से अपन यहाँ पे देखते हैं तो बेसिकली जब मैं इनपुट नंबर वन को प्रेस करता हूँ, जैसे ही मैंने स्टार्ट किया मोटर नंबर वन को और होल्ड हो गई है, ठीक है। अब यहाँ पे आप ये देखोगे कि यहाँ पे ये देखो, ये जो एनसी कॉन्टैक्ट था बेसिकली ग्रीन कलर से होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे अभी क्या है ब्लू कलर से है। क्यों? देखो यहाँ पे ये जो स्टॉप वाला एनसी कॉन्टैक्ट है ये अभी देखो ग्रीन कलर से दिख रहा है ना, मतलब ये अभी एक्टिव नहीं है। लेकिन क्योंकि ये एड्रेस मतलब मोटर नंबर वन का एड्रेस ही यहाँ पे दे रखा है, क्योंकि ये एड्रेस हाई है तो यहाँ पे भी वो हाई स्टेट में है, तो एनसी अभी क्या है एनओ कंडीशन में बनी हुई है। अगर मैं मोटर नंबर टू का इनपुट प्रेस करूँगा, मतलब पुश बटन नंबर टू, मतलब मोटर नंबर टू को ऑन करने की कोशिश करूँगा तो नहीं होने वाली है। कैसे देखते हैं। जैसे ही मैंने इनपुट नंबर टू को प्रेस किया, ठीक है, तो देखो यहाँ पे क्या हुआ है, जैसे ही मैं टू को प्रेस कर रहा हूँ तो पावर यहाँ से यहाँ तक तो जा रही है, लेकिन इसके बाद आगे नहीं जा रही है और मोटर नंबर टू अभी भी लो स्टेट में है, ठीक है। अब बेसिकली इसको अपन रिलीज़ कर देते हैं, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, मोटर नंबर वन को पहले बंद करूँगा, फिर मोटर नंबर टू को चालू करने की कोशिश करता हूँ। तो मोटर नंबर वन को बंद करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, स्टॉप प्रेस करना पड़ेगा। ये बंद हो गई। अब यहाँ पे देखोगे आप तो यहाँ पे ये क्या हो गया, एनसी कॉन्टैक्ट में वापस कन्वर्ट हो गया, क्योंकि अब ये डीएक्टिवेट हो गया, मतलब ये भी लो हो गया, तो ये वापस नॉर्मल स्टेट में आ गया, मतलब नॉर्मली क्लोज्ड स्टेट में आ गया। तो अब ये पावर यहाँ से यहाँ ट्रांसफ़र करने देगा, है ना।
तो यहाँ पे देखो जैसे ही मैं मोटर नंबर टू के लिए इसको हाई करता हूँ तो ये हाई हो गया आप, ठीक है। अब इसके बाद अगर आप मोटर नंबर वन को हाई करना चाहते हो तो वो भी हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे कोई इंटरलॉक नहीं लगा रखा है अपन ने, है ना। तो यहाँ पे अगर मैं इसको प्रेस करूँगा तो ये भी हाई हो जाएगी, ठीक है, लेकिन ये वाली बंद हो जाएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे तो इंटरलॉक लगा हुआ है, है ना। तो अपन क्या करते हैं, अब मैं यहाँ पे भी इंटरलॉक लगा देता हूँ एक, तो इसको ऑफलाइन लेके जाते हैं अपन, और यहाँ पे भी एक एनसी ले लेते हैं। एनसी लेने के बाद मैं यहाँ पे मोटर नंबर वन लिख देता हूँ, मोटर नंबर टू का एड्रेस दे देता हूँ। तो अब जब भी मोटर नंबर टू हाई रहेगी तो मोटर नंबर वन तब तक हाई नहीं होगी जब तक मैं उसको स्टॉप नहीं कर देता, है ना। तो यहाँ पे अगेन इसको मैं डाउनलोड करता हूँ और इसको मॉनिटर करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, पहले तो स्टॉप कर देता हूँ, ठीक है। अब अपन क्या करते हैं, यहाँ पे चलाने की कोशिश करते हैं। तो पहले मेरा मोटर नंबर वन हाई करता हूँ मैं, तो देखो यहाँ पे मोटर नंबर वन हाई हो गई। अब मैं मोटर नंबर टू को हाई करने की कोशिश करूँगा तो वो हाई नहीं होगी, है ना, हाई नहीं होगी। यहाँ पे भी देख सकते हैं, अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मोटर नंबर टू अभी हाई नहीं हो रही है। इवन इफ़ मैंने इसको स्टार्ट कर दिया है फिर भी हाई नहीं हो रही है, है ना। तो यहाँ पे अपन क्या करते हैं, बेसिकली क्यों हाई नहीं हो रही, क्योंकि मेरा मोटर नंबर वन अभी हाई स्टेट में, इसलिए मोटर नंबर टू कभी भी हाई स्टेट में नहीं जाएगा। तो एक काम करता हूँ मैं, पहले तो इसको स्टॉप कर देता हूँ, ठीक है। ये स्टॉप कर दिया मैंने मोटर नंबर वन को। अब मैं स्टॉप कर स्टार्ट करूँगा मोटर नंबर टू को, तो देखो अब ये हाई हो गई, है ना। अब मैं चाहता हूँ कि मोटर नंबर वन को हाई करूँ तो वो हाई नहीं होगी क्योंकि इंटरलॉक लगा रखा है। तो यहाँ पे भी अपन प्रेस कर रहे हैं तो कुछ नहीं हो रहा है, है ना। तो जब तक नहीं होगा जब तक मोटर नंबर टू अभी स्टॉप नहीं कर देता, ठीक है। स्टॉप कर दिया। अब मैं वन को हाई करना चाहता हूँ तो यहाँ पे हाई हो गया। इस तरीके से क्या करते हैं अपन इंटरलॉकिंग के कॉन्सेप्ट को यूज़ करते हैं, है ना। बाकी सारी चीज़ें अपन नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। So thank you.